राजस्थान में चुनावी सरगर्मी के बीच पूर्व उपमुख्यमंत्री sachin pilot अपने क्षेत्रीय संगठन की रूपरेखा को अंतिम रूप दे रहे हैं। उनकी नई पार्टी की घोषणा 11 जून को हो सकती है। पायलट की नई पार्टी का नाम Pragati sheel Congress हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी के दिग्गज नेता और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के खिलाफ लगातार बगावत का झंडा बुलंद करने वाले पायलट रविवार 11 जून 2023 को ऐलान कर सकते हैं। पायलट अपनी Pragati sheel Congress के लॉन्च से पहले औपचारिक तैयारियों में जुटे हैं। पार्टी की घोषणा से पहले सोमवार को पायलट राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा के साथ सतना जिले में स्थित मैहर मंदिर में मां शारदा का आशीर्वाद लेने पहुंचे। पायलट के करीबी सूत्रों ने बताया कि पूर्व उपमुख्यमंत्री के जयपुर में रैली करने और घोषणा करने की संभावना है। हालांकि इसकी पुष्टि के लिए बार-बार प्रयास के बावजूद पायलट से संपर्क नहीं हो सका। पायलट के कांग्रेस को छोड़ने और नई पार्टी बनाने के संभावित राजनीतिक घटनाक्रम को उत्सुकता से देखा जा रहा है। सबकी नजरें इस पर भी टिकी हैं कि पायलट के इस कदम में उनके कितने समर्थक विधायक कांग्रेस से अलग होते हैं और यह भी देखने वाली बात होगी कि यह घटनाक्रम क्या गहलोत सरकार की स्थिरता को प्रभावित कर सकता है। जुलाई 2020 में sachin pilot ने खुले तौर पर बगावत की थी। तब पायलट उप मुख्यमंत्री थे और उन्होंने सीएम का दावा किया था। पूर्व उपमुख्यमंत्री ने तब यानी 2020 कम से कम 30 विधायकों के समर्थन का दावा किया था। लंबी सियासी उठापटक के बाद मामला शांत हुआ। आखिरकार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने चतुराई से अपनी सरकार को संकट से बचा लिया। उन्होंने पायलट के कई समर्थक विधायकों को पाला बदलने के लिए राजी कर लिया था। केंद्रीय नेतृत्व के हस्तक्षेप के बाद गहलोत ने फ्लोर टेस्ट भी पास कर लिया था। गहलोत सरकार को 200 सदस्यीय सदन में 125 विधायकों का समर्थन प्राप्त था और ध्वनि मत से जीत हासिल की थी। 2020 के राजनीतिक संकट के अंत में पायलट को 19 विधायकों का समर्थन प्राप्त था। विद्रोह के चलते पायलट को उपमुख्यमंत्री पद और राज्य कांग्रेस अध्यक्ष का पद गंवाना पड़ा था। हालांकि अब चुनावी साल है, पायलट फिर से अपनी बात मनवाने को बेचैन हैं, लेकिन बार-बार चिट्ठियां लिखने के बाद भी पायलट को पार्टी आलाकमान ने पायलट को कोई तवज्जो नहीं दी। इस बीच पायलट ने 11 अप्रैल को वसुंधरा राजे के नेतृत्व वाली सरकार के दौरान कथित भ्रष्टाचार और गहलोत की निष्क्रियता के खिलाफ एक दिन का अनशन भी किया था। उन्होंने यह भी मांग की कि आईपीएल के पूर्व कमिश्नर ललित मोदी के खिलाफ जांच शुरू की जाए, जिन पर मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी सहित वित्तीय अनियमितताओं का आरोप लगाया गया है। जयपुर में अपनी ही सरकार और कांग्रेस संगठन की खिलाफत करते हुए पायलट ने जयपुर में अनशन किया।
उसके बाद पाँच दिन की पदयात्रा भी की। पार्टी आलाकमान तक पुरजोर तरीके से बात पहुंचाने के लिए अनशन के एक महीने बाद यानी 11 मई को उन्होंने 125 किलोमीटर लंबी यात्रा की। इस दौरान राज्य में भ्रष्टाचार, पेपर लीक जैसे मुद्दे उठाए। गहलोत सरकार के सामने तीन मांगे रखी और उन्हें पूरा करने के लिए पंद्रह दिन का अल्टीमेटम भी दिया। हालांकि उनकी चेतावनी के अनुसार राज्यव्यापी आंदोलन अल्टीमेटम पूरा होने के बाद भी शुरू नहीं हो सका। इससे पहले आलकमान ने दिल्ली में सुलह वाली बैठक बुलाई। अब 11 जून को सुलह वाली बैठक के बाद का राजनीतिक घटनाक्रम होने जा रहा है। बताया जा रहा है पायलट इस दिन बड़ा धमाल करने वाले हैं।